जो है आस्वैं का आगेए बहुत स्थाम विंठान says बने रहेगा वीडियो के साथ पर आपको भी डर्शन आएंगे ये देखिए पूरा गली का माहौल इसमें सुनसान है पीछे आप गली देख रहे हैं पूरी सुनसान है और इधर भी पूरी सुनसान है देखिए तो रात के धाई बजे का टाइम है सौरी सवादों का टाइम है दोस्तों जहाज जादा 15-20 मेर्ट लगेगा व्रंदावन पहुंचने में हम अभी म देख सकते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं और हम जश्ट 10-15 मेर्ट में बंदावन पहुंचने वाल हैं स्री महाराच्ची के आपके दंसल करवाएंगे सीधा और अभी हम बत्वरा से निकले हैं जश्ट तो आपको और भी दुड़ा रोल टोल का नहीं रहाएंगे और फिर आपको आरे लीड दा मत पहुंचागे महाराच्ची के दर दौन चरवाते हैं ठीके दोस्तों मिलते हैं आगे तो भाईयों आप देख सकते हैं कितनी भीड है यहांपर आजित ए का जिल आए ज जा पूद धिनकर आजब अजी?? हुआ ए ज जिर आज हैं बूटी तिर पढे में फ़वे इन नंद वहान है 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 एस दून दया हो में खुर कंडी न हो डिए तुर्हें nik zar जा जा इकलिल निखता ज सिस्ट हुआ और भाइओ यहां से हटने के लिए क्या जा रहा है क्योंकि यहां पर बहुत भीर है एकटी हूई हुए और यह देखिए यहां पर भजन चल रहा है यहां पर कुछ संत लोग खड़े हुए है और वो श्री राधा बल्लब श्री हरिवन्जी भजन का गायन नहीं किस किस तरह की रंगोलियां बनाई महरा राजी की स्वागत में कितनी प्यारी प्यारी रंगोलियां बनाई हुई हैं आप देख सकते हैं पर जैश्री हरिवन्स बहुत आनन्य आ रहा है मित्रो इस समय करीब पॉने तीन वजे का टाइम है हम लोग को 15 से 20 मिनट लगा है यहाने में आगे पूरा अंधेरा है आगे चलके थोरा सा जो है कहीं उजाला देखते हैं क्योंकि उजाला में ही वीडियो बन पाएगी अभी यहां तो काफी अंधेरा है और यह देखिए रंगोली क द्रश्य देखिए मित्रो कितने प्यादी रंगोली बनाई हुई है तो चलिए आगे चलते हैं मित्रों और आगे चलके कहीं अपना इस्थान देखते हैं भरिया और वहां पर खड़े होके वीडियो बनाएंगे आपको पूरा जो है महराजी के पूरे दर्शन कराएंगे बने रही है कि वीडियो में जैसे किस्टा आए अच्छा आए देखिए भाईयो कितना भीड़ा है यहां पर श्री महाराश्य के डर्शनों के लिए आजे वाली बना लूंगा अपने तब लोग दिया यह देखिए किस तरह की रंगोली बनाई हुई है तो भाईयो महाराश्य आने ही वाले हैं थोड़ी देल में और जैसे जब महाराश्य स्टार्टिंग में आया करते थी तब इतनी भीड़ नहीं हुआ करती थी क्योंकि लोगों को मालूम ही नहीं था कि यहां से महाराश्य जाते हैं बर जैसे जैसे लोगों को जो है इस बात का पता लगा कि महाराश्य रोज यहां से अपने इस्थान से निवास इस्थान से और अपने आश्रम पर जाते हैं केली कुछ पर तब से लोगों की भीड़ बहुत आ गई है यहां पर बहुत जो है लोग आते हैं दर्शनों के लिए महाराज जी के लिए अभी हम भी देखिए मतुरा से आये हैं दर्शन करने के लिए सिर्फ महाराज जी की जलक पाने के लिए और आपके लिए वीडियो बनाने के लिए तो दोनों चीजें एक साथ मे करेंगे महराजी आने ही वाले हैं देखे किस तरह से फूल डाले जा रहे हैं महराज जी के लिए स्वागत में खूल बिछाए जा रहे हैं तो आप से निवेदन है मित्रो वीडियो में बने रही है क्योंकि महराज जी आने वाले हैं थोड़ी दिर में आपको महराज जी के पूरे दर्शन कराएंगे वीडियो में में आपको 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 ड़से बीधन तुनितर नाजे लागा कुल स्या नुभर भियाए गया भरेशा है आपको दस्तोर होगे जाई है अपने स्थानगे रहे तुछ अभी सब्सक्राइब पर निचे डाली का उपर नहीं, माराजी का उपर निचे डाली। हम इरी के सारे जतले छीला, उतले बारी, हम च्रीक के सारे जतले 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 karşı उतले हैं मनें सी कर दा का लिंग झाम्झे प्लादे लझे टोज़े बुmond An-ट, प्लादे έχ प्लादे, झाम्स पहल प्लादे झाम्स प्लादे एंट साथी और भी महराजजी के आश्टम पर भी चलेंगे हम लोग, आश्टम पर चलके आपको दिखायेंगे, क्योंकि प्रवचन होते हैं महराजी के देखते हैं एक बार चलके आश्टम पर, क्या चल रहा है, चलिए रोष्टो जिसलिटेलmekा है और मुद्रों देखिया किस तरह की भीड है और सभी जवाब एके की नाम आपको कि लोग जो हैं जाप करहें हैं महाराजी आगे चल रहे हैं आगे निकल गए हैं और हम सब उनके पीछे-पीछे हैं कितनी सारे लोग हैं आप देख सकते हैं कितनी भीड है कितनी पबलिक है जो कि बाहार से आई हुई हैं सिर्फ महाराची के दर्शनों के लिए एक जलग पाने के में तो आफी हो इस दो रहां रहते दे रहाम से तो आपको इस पार और रचन कराते हैं, बाकि भीड में ही चलना पड़ेगा, चलिए जैसरी किष्णा को आई यो कमेंटमे रादे-रादे अवस्ट्री लिख करके बेजें आपकी कमेंट का इंतिजा देता है हमें तो सोगा है वीडियो को गूली देखिए का जो einem जाना दिखाएंगे है कर दो स्थंटेजिए कुछ ने महाराची की अधरसं के लिए इतनी सारी हुए लोग रंडोती तर्टे वेर रंडोती गषटो हुए रदाल रंडोती गषटो हुए तो भाई यो बने रहें वीडियो में अभी हम चल रहे हैं स्री प्रीमानन्जी महाराच के आस्टम पर और वहां का भी एक बार हाल दिखाते हैं आपको जो पवलेख है वहां पर रिखटी हुई है जो पवलेख अभी आपको दिखाते हैं वहाँ चलके बनी रहे वीटियो में जैस्ति किश्णा तो और राधे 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 देखिये दोस्तों भीड का आलम देखिए भाईयो यह अभी यहाँ पर जो है सत्संग चालू होगा महराज जी का अभी महराज जी अपने केली कुंजी जो है आस्टाम पर गए है यहाँ पर अभी सत्संग चालू होगा भी हमने इनसे बात की है तो इन्होंने बताया है कि सर्चसंग चालू होगा तो यह यहाँ पर आपको लाइन दीख रही है आप अंदर देख सकते हैं लाइन लगी हुई है यह देखें यह यह लाइन लगी हुई है अगलर तक और यह लाइब सर्चसंग देखने के लिए है और आगे व्यवस्ता की जो बतल कहा रहा है चलिए मित्तो जैसी जादी जो बतल को यहीं पर खतम करते हैं क्योंकि आगे हमने जब इंक्वारी की तो वहां पर अभी भीडा आज के लिए काफी हो गई है और कल अगर हम आना चाहें तो कल आ सकते हैं आज के लिए तो वहां पर जगा फुल है सट्संग सुनने के लिए तो कभी मौका लगा तो आपको महराजी का सत्संग भी सुनाएंगे मित्रो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद वीडियो देखते के लिए इस वीडियो में फिलाल इतना ही फिर भी लेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए जैसी किष्णा जैसी रादे नमस्कार